उपनिशद कहते हैं बस जीवन का ये उद्देश है, मनुश्य जीवन में दो बाते करने हैं के वल्ट आत्मनों मोक्षा अर्थम जगद हितायचा पहले अपना मोक्षा प्राप्ति करें, अपनी चुट्टी करें, दुख से चुट्टी अपने आपको स्वास्त बनाए, आनन्द में स्थित, अपने सत्चिता आनन्द स्वरूप में जागरत वो हो गया फिर दूसरों को जग़ा है, आत्मनों मोक्ष अर्थम, अर्थम जलक प्राप्ति जीवन का लाभ क्या है जीवन केसे लिए मिला है मन उश्य क्यों बनाए मेंड़क क्यों नहीं बनाए इधर से इधर कोड़ता जाए केड़े मकड़े खाता जाए उसाप उसको निगल रहा है किसी कभी मौका मिलो तो देखना है जो पायथान निगलता है, उस समय उसके धामनी केड़ा आते हैं, तो फिर भी जीब बाहर रहा है, उसको पता चल रहा है, मेरे को खाया जा रहा है, और वो खुद भी खा रहा है, इतनी वासना, इतनी लालसा, ऐसे ही मेरे को अभी मृत्यु खा रहा है, देरे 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 पत पता नहीं चल रहा, अंदर अंदर जा रहा हूं मैं, मुर्तियों आगे बढ़ रही है ना, मेरी तो हो रही है, आपकी पता नहीं, और उसमें भी मैं खाने के लिए तरसू, खाना पीना वासना में रहूं, तो मेंड़क की मेरी बराबरी तो हो गए ना पर, तैसर गदे नहीं बनना है, मनुष्या है, अगर मिला है तो इसकी दो बातों के लिए, इसकी अर्थमल प्राप्ति क्या है, आत्मनो मोक्ष अर्थम, इस जीवन को दिशी चुट्टी करना है, परमन, अपने भगवत पद में स्तापित होना है, आत्मनो मोक्ष अर्थम, और मोक्ष प्राप्त कि वाद आत्मा हत्या नहीं करनी है कि अभी बाकिजो है जगत है जो जन्म जाता है उसका हित्य करें उन्हें भी धर की रास्ते लगाए फिर उस यात्रा में जितना मिले उतना मिले जितना पेट का खड़ा बने के लिए आवश्य कुछनी प्राप्ति उच्छपड के कुछ द इधर से उधर जाने के लिए गाड़ी जैसी खटारा जो भी मिले चलती का नाम गड़ी रख ले जरूरती ठीक है कि बाकी कच्रापटी नहीं जमा करें बहुत आसान जीवन है मस्त बिंदास जिया जा सकता मैं जीराओ ना बिंदास ने डर निर्भीक बहर रहीत आवस्ता क कोई डर नहीं है कोई चिंता नहीं है प्राबलम नहीं ऐसी बात नहीं है सची मैं कहता हूं आना ना किसी दिन बताएंगे प्राबलम तो है चिपकत नहीं है लगता नहीं है कुछ तो यह मेरी प्रातना है कि ऐसे आपका भी जिवन हो हो सकता है थोड़ी गीता थोड़ा ध् झाल